हेलो गाइस, मैं VANIJ, आप देख रहे हैं VANIJ AUTOTECH channel. Guys, आज हम बात करने वाले हैं hyundai की क्रेटा car, जिसमें गियर बॉक्स जो है फुली ऑटोमेटिक है और दूसरी गाड़ी की तरह इसमें clutch padel नहीं दिया हुआ है, इसमें only break और Axcilator दिया हुआ है। तो इसके use करके और gear lever को use करके कैसे गाड़ी को drive करें या reverse करें या पार्किंग में लगाएं या न्यूट्रल करें, तो आइए जानते हैं।
हैं। तो ये अपना क्रेटा गाड़ी है और ज़रूरी नहीं है कि क्रेटा ही गाड़ी हो, आपकी कोई भी गाड़ी हो जिसमें Autometic gear है तो एक ही तरह से गियर लगता है। तो आप बने रहे हमारे साथ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले <clears throat> automatic गाड़ी में, ऑटोमेटिक गाड़ी में जो क्या होता है गियर बॉक्स में, ये, ये वाला जो है ब्रेक होता है और ये Axcilator, इसमें clutch nahi hota. और इसमें गियर लगाने का फ्रेंड्स ये जो है ये है, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे एक पुशअप बटन दिया हुआ है, इसको दाबेंगे नहीं जब तक ये गियर नहीं लग पाएगी। तो इसको ज़रूरी नहीं है कि हर गाड़ी में यहीं पे होता है, किसी किसी गाड़ी में यहाँ साइड में भी होता है, तो यहाँ पे भी होता है और यहाँ पे भी होता है। तो इन चीज़ों का आप ध्यान रखेंगे। बाकी ऑटोमेटिक जो गाड़ी है इसमें गियर लगाने का प्रोसेस से सब में सेम ही रहती है। ये देख लीजिए फ्रेंड्स, सिंबल जो दिख रहा है D, D मतलब ड्राइव होता है, N, N मतलब न्यूट्रल हो जाता है और R_Reverse हो जाता है, यानी कि back गियर, back में जब गाड़ी करनी हो तो R पे क्लिक, R पे करना पड़ेगा। तो देखिए जहाँ पे हम ले जाएंगे वहाँ की ये सिंबल जलने लगेगा, यानी कि पुशअप बटन दबाएं और N पे ले जाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, N की जो लाइटें हैं ये जलने लगी है, गाड़ी न्यूट्रल हो चुकी है। ठीक है, अब R पे ले जाएंगे इसको, देखिए रिवर्स की लाइटें जलने लगी रेड कलर की, और ये अपना जो गाड़ी में कैमरा लगा हुआ है इसमें भी शो होने लग रहा है। ठीक है, और ये P के मतलब पार्किंग होता है, तो यहाँ पे जैसे पुशअप किए और आगे की तरफ कर दिए, देखिए फ्रेंड्स ये P वाली जो लाइटें हैं यहाँ ये जल गई। ठीक है, तो इस तरीके से आपको drive करनी है या पार्किंग में लगानी है, न्यूट्रल करनी है गाड़ी को, तो इस तरीके से आप लगा सकते हैं। Okay friends.